नमस्कार दोस्तों मेरा नमें शशी और आप देख रहें मेरा चैनल स्वाथ से शेते दोस्तों आज हम आमले की केंडी और आमले का माउथ फ्रेशनर बनाने जा रहे हैं जिसके मैंने एक किलो आमला लिया था आमला खरीते समय ध्यान रखेगा आमलो का साइज बड़ा हो और देखने में थोड़े से पी ले हूँ दोस्तों सबसे पहले हम आमले का माउथ फ्रेशनर बनाएंगे जिसके मैं आधा किलो आमला लिया है बाकी आधा किलो की बाद में हम कैंडी बनाएंगे माउथ फ्रेशनर बनाने के लिए सबसे पहले स्टील की एक ठाली लेंगे अब कदूकस की बड़ी वाली तरब से आमलो को कदूकस कर लेंगे यामने सभी आमलो को कदूकस करके रख लिया है आप चाहे तो आउले के बीच को सुखा कर उसे पीस कर पावडर बना सकते हैं उससे सीर भी दूल सकते हैं या मैदी वाले घोल में 2-3 चमबच ये चून डाल का इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तो अब हम 1 इंच अद्रक को भी कदूकस कर लेंगे और अद्रक के रस को कदूकस के वे आउले के उपर डाल देंगे और बची वी अद्रक को चाहे में स्निमाल कर सकते हैं अब आउले के उपर थोड़ा सा सफेद नमक भी डाल देंगे और सभी सामगरी को आउले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे उपर से एक नीबू का रस छिड़क देंगे नीबू के रस को भी आमले में अच्छे से मिला देंगे दोस्तो अब या तो आप हलकी दूप में आमले को सुखा ले या पंके के निच्चे सुखा लें दो दिन में आमला सुख जाएगा चले दूस्तों अब आवले की केंडी बना लेते हैं आवले की केंडी बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम आवला और 300 ग्राम चीनी एक कड़ाई में एक ग्लास पानी डालेंगे उसे गैस पर गरम होने के लिए रख देंगे और कड़ाई में आमले को डाल देंगे तथा धक्कन लगा कर उबलने के लिए रख देंगे 15-20 मिनट में हमारे आमले पक जाएंगे देखे दोस्तों आमले बीच से अपने आप फटने लगे हैं इसका मतलब है आमले पक गए हैं अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और सभी आमलो को प्लेट में निकाल देंगे जब आमले थोड़े से ठंडे हो जाएंगे तब आमले की फाको को बीच से अलग कर लेंगे देखे दोस्तों हमने बीचों को आमले से अलग कर दिया है दोस्तों अगर आमले की फाके बढ़ी हूँ तो चाकू की सायता से उसे और छोटे टुकड़ों में काट लीजीगा अब सभी टुकड़ों को एक बड़े बावल में शिप कर लेंगे और उसके उपर चीनी बिछा देंगे और ढकन लागा कर 24 गंटे के लिए छोड़ देंगे 24 गंटे हो गए हैं चले चेक कर लेते हैं देखे दोस्तों चीनी उपर से एकदम खुल गई है और चाशनी जैसी बन गई है आमले ने अच्छे से चीनी को अब्जॉब कर लिया है आब आमले को छान कर चाशनी अलग कर लेंगे यहां हमने आमले को चाशनी से अलग कर लिया है उसे स्टील की प्लेट में फेला लेंगे और धूप में सुखने के लिए रख देंगे दोस्तों इस चाशनी को आप बोटल में भर कर फ्रिज में रख दीजेगा इसमें नीबू और नमक डाल कर शर्बत बना सकते हैं देखे दोस्तों आवले को हमने सुखा लिया है इससे बहुँ ज़ादा हाड नहीं करना है दोस्तों अब इसमें PCV चीने डाल देंगे जिसे आवले की कोटिंग हो जाए अब एक छन्नी की सायता से आवले में से एक्स्ट्रा चीनी हटा लेंगे अब हमारी कैंडी बनकर तयार है दोस्तों आवला जो हमने कद्दुकस करके रखा था वो सूख गया है देखे हाथों से एकदम नीचे गिर रहा है हमारा आवले का माउथ फ्रेशनर एकदम तयार है यह साल भर तक खराब नहीं होगा इससे एयर टाइट कंटेरनर में भरकर बाहरी रख दीजेगा तो फ्रिज में रखने की जरुरत नहीं है यह खराब नहीं होगा तो देखा दोस्तों कितनी आसानी से हमने आवले की कैंडी और आवले का माउथ फ्रेशनर तयार कर लिया है दोस्तों आज की वीडियो अगर अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजिए और हाँ बेल आइकन को दबाना मत भूलेगा थेक्यों सुमच वर वाचिंग, टेक्केर बाए-बाए